प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। मेरा नाम डॉक्टर सिद्धार्थ कुमार पोखरियाल है और मैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के शिक्षा शास्त्र विद्या शाखा के अंतर्गत विशेष शिक्षा विभाग में सहायक प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। वर्तमान में विशेष शिक्षा विभाग के अंतर्गत बीएड विशेष शिक्षा एवं आधारभूत पाठ्यक्रम चलाए जा रहे हैं। सर्वप्रथम हम बात करेंगे बीएड विशेष शिक्षा पाठ्यक्रम की। इसके अंतर्गत दो पाठ्यक्रमों का संचालन किया जा रहा है, जो कि बीएड विशेष शिक्षा बौद्धिक अक्षमता और नंबर दो है बीएड विशेष शिक्षा अधिगम अक्षमता। ये दोनों पाठ्यक्रम विशेष शिक्षकों को तैयार करने हेतु हैं, जो कि उत्तराखंड राज्य में दिव्यांगजनों के लिए विशेष शिक्षक तैयार करेंगे। हम लोग जानते हैं कि दिव्यांगजन अलग अलग प्रकार के हैं। आरपीडीडब्ल्यू एक्ट में इस समय अलग अलग तरह की विधाएँ हैं, जिसमें अलग अलग अक्षमताओं से युक्त लोगों के सूचीबद्ध किया गया है। वर्तमान में हमारे राज्य में मानसिक मंदता और अधिगम अक्षमता से संबंधित जो छात्र हैं, उनके लिए विशेष शिक्षकों की बहुत कमी है, जिनके लिए ये पाठ्यक्रम चलाया जा रहा है। बीएड विशेष शिक्षा अधिगम अक्षमता के अंतर्गत पाठ्य सामग्री से पढ़ने से लेके लिखना और उसको समझने में जो कठिनाइयाँ आती हैं, जिसको कि हम लोग डिसलेक्सिया, डिसकैलकुलिया और डिसग्राफिया के नाम से जानते हैं, इसके बारे में अधिकांश लोग परिचित भी हैं। डिसलेक्सिया जो है वो शब्दों को और अक्षरों को पहचानने से संबंधित अक्षमता है, जो कि मुख्यतः कई बच्चों को होती है। और इस पाठ्यक्रम में विशेष शिक्षक इन कमियों को दूर कर उन बच्चों को विशेष शिक्षा की तकनीकियों के माध्यम से उनके पाठ्यक्रम में लिखने पढ़ने से सुधार करते हैं। दूसरी जो अक्षमता है वो बौद्धिक रूप से अक्षमता, जिसको कि मानसिक मंदता भी कहा जाता है, वह है। बीएड विशेष शिक्षा मानसिक मंदता या बौद्धिक रूप से अक्षमता में चार प्रकार के दिव्यांग बच्चे इसमें आते हैं, जिनको माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, प्रोफाउंड कहते हैं। इन बच्चों का आईक्यू लेवल जो होता है वो बहुत कम होता है और उसके अनुसार इनको पढ़ने, लेखन और शारीरिक जो आवश्यकताएं रहती हैं उनसे संबंधित जो कौशल होता है उनको करने में कई तरह की समस्याएँ आती हैं। तो इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत बच्चों के दैनिक जीवन से लेके अध्ययन और पठन पाठन से संबंधित जो क्रियाएँ हैं उनमें जो समस्याएँ आती हैं उनका निराकरण कर बच्चों को उससे संबंधित कई तकनीकियों के माध्यम से उनको सबल बनाया जाता है। बौद्धिक रूप से अक्षमता के अंतर्गत हमारे यहाँ बीएड विशेष शिक्षा एमआर नाम से ये पाठ्यक्रम जो चल रहा है, इसमें विशेष शिक्षकों को ट्रेन करने का प्रशिक्षण दिया जाता है। वर्तमान में ये पाठ्यक्रम बीएड विशेष शिक्षा उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के जो दोनों मॉडल अध्ययन केंद्र हैं, हर हल्द्वानी मुख्य परिसर स्थित आदर्श अध्ययन केंद्र और देहरादून परिसर आदर्श अध्ययन केंद्र में इन पाठ्यक्रमों का संचालन किया जा रहा है। ये पाठ्यक्रम केंद्रीय सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के अधीन स्थित संवैधानिक निकाय, जिसे कि भारतीय पुनर्वास परिषद, रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया कहा जाता है, इसके माध्यम से इन पाठ्यक्रमों का संचालन किया जा रहा है। वर्ष 2015 में भारतीय पुनर्वास परिषद और उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के बीच इन पाठ्यक्रमों को लेकर आपस में एमओयू हुआ था, जिसके माध्यम से ये तय हुआ कि दूर शिक्षा के माध्यम से उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय इन पाठ्यक्रमों का संचालन कर पर्वतीय और दुर्गम क्षेत्रों में जो मानवीय संसाधन हैं उनकी कमी की पूर्ति को पूरी तरह से दूर करेगा और जो कमी है विशेष शिक्षकों की, इनकी पूर्ति इसके माध्यम से हो सकेगी। ये पाठ्यक्रम दूर शिक्षा के माध्यम से चलाया जा रहा है, जो कि उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय इसका यहाँ पे संचालन कर रहा है और अन्य राज्यों में भी इस तरह के पाठ्यक्रम चलाए जाते रहे हैं, लेकिन वर्तमान समय में सिर्फ भारतीय पुनर्वास परिषद द्वारा तीन से चार मुक्त विश्वविद्यालय इसका संचालन कर रहे हैं। इस पाठ्यक्रम से अपितु उत्तराखंड के दुर्गम क्षेत्र, पर्वतीय भूभाग के ही विशेष शिक्षक ही नहीं, अपितु समीपवर्ती राज्यों के कई सारे लोग भी लाभान्वित हो रहे हैं। विशेष शिक्षा विभाग के अंतर्गत एक आधारभूत पाठ्यक्रम विशेष शिक्षा के संदर्भ में चलाया जा रहा है, जो कि तीन माह का है। इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत जो विशेष शिक्षकों के अभिभावक गण हैं या उनके संबंधी हैं, वो इसकी बेसिक जानकारी ले रहे हैं। इसके अंतर्गत विशेष शिक्षक जो विशेष दिव्यांगजन होते हैं या विशेष आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं, उनमें दिव्यांगता का कारण, उसका निराकरण, उनका पुनर्वास, उनका शैक्षिक पुनर्वास, उनका दैनिक जीवन से संबंधित जो क्रियाकलाप है उनको किस प्रकार से उनमें संपादित किया जाए, इसके बारे में मूलभूत जानकारी दी जाती है। इसके अंतर्गत पांच अलग-अलग प्रकार के प्रश्न पत्र हैं, जिनमें इन संबंध इन सबसे संबंधित क्रियाओं की जानकारी दी गई है। ये पाठ्यक्रम अभिभावकों के लिए बहुत लाभप्रद है, जिसके बारे में ये लोग अपनी जानकारी ले सकते हैं और अपने जो पाल्य हैं उनको किस तरह से समाज में रहने लायक बनाया जाए, किस तरह से उनको सशक्तिकरण किया जाए, इन सब की जानकारी इस आधारभूत पाठ्यक्रम में दी जा रही है। यह आधारभूत पाठ्यक्रम भी उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के दोनों परिसरों के आदर्श अध्ययन केंद्रों में संचालित किया जा रहा है। आने वाले समय में विभाग की योजना है कि दृष्टिबाधित बच्चों के लिए जो हमारा national institute of visually handicapped है, राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान देहरादून, वहाँ इसका संचालन किया जाए और साथ ही श्रवण बाधित बच्चों के लिए रुड़की आईआईटी स्थित अनुश्रुति स्पेशल स्कूल, जो कि दृष्टि श्रवण बाधित बच्चों का है, वहाँ पे इस पाठ्यक्रम का संचालन किया जाए। धन्यवाद।